मशकार साथियों डॉक्टर उमंग खना हुमियोपेथि क्लीनिक के इस प्रोग्राम में आपका एक बाद फिर से स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे हड्डियों की कमजोरी की हड्डि की कमजोरी यानि आस्टियोपरोसिस एक बहुती समान विशय है और मैं आपको एक तथ ही यहाँ पर बता दूँ यहाँ इतना सामान है कि 35 से 40 साल की उम्र की महिलाओं में लगभग उसके बाद उनको आस्टियोपरोसिस होना है और आज के दौर में आर्थराइटीस की संभावना बहुत प्रबल है होता क्या है साथियो जब आप 35-45 साल के होते हैं तो आपके एस्ट्रोजेन और प्रोजेस्टरॉन हार्मोन शरीर में सिक्रीट होना कम हो जाता है और जो जो यहाँ कम होता जाता है तियो तियो आपकी बौन्स वीक होती जाती है वीक होती जाती है उसकी डेंसिटी कम होती जाती है इसी फिरामना को आस्टियो प्रोसिस कहते है आगे चलके यह आपके हट्टियों का वियर टियर करती है नुकसान पहुचाती है और आप अर्थराइटीज यानि गठिया की तरब बढ़ते है तो कितना अच्छा हो साती हो अ आप अभी से ऐसा काम हमारे परिवार की समाज के महिलाएं जब 25-30 साल की आजकल तो बीमारी की भी कोई उमर नहीं है 15-20 साल से महिलाएं बच्चिया इस नुसके को करना शुरू कर दे ताकि उनकी हड़ियां बहुत मजबूत रहें उनको और बुजुर्गों के लिए तो मैं आपको बताओंगा बहुत आसान उसका बहुत आसान चीज सिफ दो चीजों की आपको जरूवत पड़ेगी उसमें से एक चीज आपके घर पे इस समय भी होगी जब हम आपसे इस वीडियो पे बात कर रहे हैं दूसरी चीज आपके करीब जार में होगी जो कि आपको 20 र अचुग घर लोन उसका ध्यान दीजेगा सातियों होता है क्या है यह बात बहुत छोटी सी होती है लेकिन इसका जो प्रभा होता है वो बहुत बढ़ा होता है आपको साथियों कुछ ज्यादा नहीं करना है आपको पावर यानि 200 ग्राम दूद लेना है दूद यानि मिल्क उसको उबाल लेना है और उस मिल्क में आपको तिल तिल यानि सीसेम सीट्स जो सफेद तिल होता है वो आपको रोस्ट करा हुआ या भीगा हुआ रोस्टेट तिल बहुत अच्छा होता है तो आप उस तिल को सी सेम सीट को मिल्क में उस बॉइल्ड मिल्क में डाल ले और उसका आप रोज सुभा रात में सोने से पहले या सुभा खाली पेट सेवन करें इस इसको आप 90 दिन तक लगातार करें आप देखेंगे कि आपके शरीर के बोस का डिजेंडेशन रुग गया हटियों का दर्थ कम हो गया जोडों का दर्थ कम हो गया और आपकी हडियों में जोर आने लगा इनर्जी मैसूस होने लगी आपका जो मूव्मेंट है वो और बेतर हो गया यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ साथियों यह क्यों काम करेगा इसको बताना भी बहुत जरूरी है कि यह क्यों वर्क करेगा साहब आपने इती बात हमारी सुन ली कि आप सफेद तिल के बीज रोस्ट करे हुए और दूद को मिला के पीजे तो ऑस्टियो प्रोसिस रुकता है लेकिन क्यों रुकता है यह साथियों इसलिए रुकता है कि 100 ग्राम सफेद तिल में 975 ग्राम कल्सियम होता है और हमारे शरीर को एक दिन में 1000 मिली ग्राम कल्सियम की आवसकता होती है तो अगर हम इस 1000 मिली ग्राम को 975 मिली ग्राम तो आपका यही हो गया जो आपको सी सेम सीट से मिला प्लस आप दूद पी रहें प्लस आप कुछ और भी जीवन में खाएंगे पूरे जिन भूके नही मिला देएंगे तो कुल मिलाके आप की कैल्शियम की कभी पूरी तरह पूरी हो जाएगी उसके अलावा साथियो तिल में जो है जो है जल्क पाया जाता है जिस्क बहुत कारगर होता हैती आपका ऑस्प्रोसिस को यह ऑफ नहीं को रूपनिटा है तो इतने साथे और इतने सारे आपके हड्डियों को मजबूत करने के और सदिये गुड़ों से भर पूर या सफाय तेल यानी सीसेम सीट्स और दूद का यह जूपन उसका आप करिये और हमको बताइए आपको फाइदा मिला की नहीं मिला आपके मन में कोई query हो साथियों तो आप comment portion में अपनी query लिख सकते हैं या WhatsApp पे हमें अपनी query भेज सकते हैं कोशिश करेंगे आपकी बात का संतोचनक जवाब दे निवेदन करेंगे साथियों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा शेयर करिएगा आपने चैनल को सब्स्रा कि मुझेे अच्छा लग। झाल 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 झाल